दोस्तों नमस्कार, मैं उर्मिला शर्मा रायपुर छत्तीसगढ़ से Urmila Garden चैनल से आप सभी मित्रों का हार्दिक स्वागत करती हूँ। तो दोस्तों आज हम करेंगे ढेर सारी बात और करेंगे हम ढेर सारा काम और आपको कराएँगे हम गार्डन टूर ऑर्गेनिकगार्डन का अपने टेरिस पर। तो दोस्तों आप लोग भी उगाएँ ढेर सारी ऑर्गेनिक सब्जियाँ। किस तरह से उगाएँगे आइए चलते हैं, हम आपको बताते हैं। दोस्तों राम राम, ये है मेरा घर <laughs> और ये है लक्ष्मी। क्या हाल करते हैं घर का रोज, और फिर इसकी होती है साफ सफाई और फिर यही हाल करते हैं ये। तो इनका भोजन चल रहा। चलिए हम चलते हैं छत पे और छत पे करेंगे ढेर सारी बात और करेंगे ढेर सारा काम। कल हमने तोड़ा करेला, अब देखिए इतने बड़े बड़े ये फिर हो गए करेले और बहुत सारे फल रहे हैं। और कितना सुंदर, कितनी हरियाली दिख रही है इस भरी गर्मी में। दोस्तों मुझे लगता है कि इस साल बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ेगी, क्योंकि अभी देखिए अप्रैल की शुरुआत है, आज तीन अप्रैल है, कल दो अप्रैल इतनी गर्मी थी, पौधे ऐसे लटक जा रहे हैं, ऐसे सूख जा रहे हैं, पता नहीं मैं सोच रही हूँ कैसे बचा पाऊँगी, क्योंकि मैंने तो ग्रीन नेट भी नहीं लगाया है दोस्तों, तो कैसे करूँगी मेरे को समझ में नहीं आ रहा। हालाँकि पानी डालना शुरू कर दिया हमने दोनों टाइम, पर इसके बाद भी बहुत ज़्यादा पौधे मतलब मुरझा जाते। तो दोस्तों आज हम करेंगे दो पौधों की सेवा, अपनी दो वोगनबेलिया की। देखिए अभी इसमें वैसे तो फूल खिल रहा है, लेकिन अब इसको कटिंग, अ, ये मांग रहा है, क्योंकि ये इसकी ऐसे जो ये, अ, शाखाएँ हैं ये बढ़ती जाएँगी और बुसी नहीं होंगी, तो इसलिए अब इसको मैं कटिंग करूँगी इसका, ताकि ये छतरी नुमा बने। अभी भी ये बहुत सुंदर है, लेकिन इसमें थोड़ी सी मुझे सेवा करनी होगी, इसकी थोड़ी कटिंग करनी होगी और साथ में इसमें खाद देना होगा। जब से मैंने इसको उगाया तब से इसमें मैंने खाद नहीं दी थी। तो दोस्तों इसको, अ, वैसे तो देखा जाए तो बहुत ज़्यादा खाद की ज़रूरत नहीं होती है जब ये ज़मीन में लगी होती है, लेकिन अगर आप, अ, गमले में लगाए हैं, डब्बे में लगाए हैं, तो इसको देखभाल की ज़रूरत होती है। तो दोस्तों इसको पोटास बहुत पसंद है और बोन मिल भी पसंद है, लेकिन बोन मिल मैं नहीं लाती हूँ मार्केट से, तो मैंने सोचा है उसकी जगह पर मैं, अ, अंडे के छिलके, यहाँ से एक निकलता है अंडा वाला, तो उसको मैंने कहा कि छिलके मेरे यहाँ फेंक दिया कर, तो थोड़े से छिलके अंडे के इसमें डालूँगी और कुछ खाद वगैरह कंपोस्ट जो मैं घर में ही तैयार करती हूँ, तो आज मैं इसको करूँगी। बहुत ही खूबसूरत पौधा है दोस्तों हमारा, देखिए ये, लेकिन ये इसको कटिंग करूँगी ना तो ये और खूबसूरत होगा। तो दोस्तों ये झाड़ी नुमा पौधा है, आपको पता है बोगनबेलिया, तो इसलिए ये झाड़ी ना बने इसके लिए इसको अगर आपको बोनसाई बनाना है तो इसको प्रून करते रहना होगा। हालाँकि प्रून के बाद उतने अच्छे नहीं दिखते हैं, लेकिन अभी करना ही पड़ेगा, क्या करोगे। तो दोस्तों ऐसे चार अंगुल पाँच अंगुल छोड़ के आप इनके स्टेम को काट दीजिए। इस तरह से हमें इनको कट कर देना है, देखिए। नहीं तो ये बहुत फैलते जाएँगे। देखिए, थोड़ा सा लगता तो है, ऐसे लगता है कि पाले पोसे पौधे काट रहे हैं, लेकिन अगर हम इनको कट नहीं करेंगे तो ये झाड़ी जैसे हो। दोस्तों, जब से इसको मैंने उगाया ना, इसको मैंने प्रून नहीं किया है तो और भी ज़रूरी हो जाता है इसको प्रूनिंग इसकी। और नहीं तो ये ऐसे बढ़ते जाएगा और झाड़ी जैसे होते जाएगा। तो अपने को झाड़ी नहीं चाहिए ना दोस्तों, अपने को तो एक शेप में चाहिए अपना पौधा। तो दोस्तों, फ़र्स्ट बात तो मुश्किल से मैंने इसको नीच, नीचे उतारी क्योंकि ये बाल्टी में लगा हुआ है और बाल्टी पूरी हमारी भरी हुई है। तो इस तरह से इसको हमें कट कर देना है दोस्तों। देखिए, बहुत खूबसूरत पौधा है ये बोगनबेलिया। और जब सारे पौधे फूल देना बंद कर देते हैं तब ये आपके गार्डन को खूबसूरती से फूलों से अपने भर देता है। तो ज़रूर लगाएँ। और अगर आप इनकी कलम उगाना चाहते हैं तो आप आसानी से इन्हीं को आप उगा सकते हैं। कोई ज़्यादा कुछ नहीं करना पड़ता है इनको उगाने के लिए, आसानी से उग जाते हैं। देखिए, आज इसको हमने जब से उगाया तब से हमने इसको प्रून नहीं किया था दोस्तों, तो आज हमने इसको प्रून कर दिया। थोड़ा बुरा लग रहा है लेकिन इसी की भलाई के लिए इसको करना पड़ेगा। तो ये देखिए, हमने इसको प्रून कर दिया। ये पत्तियों को हटा दीजिए इस तरह से जो लगी हुई है। बहुत सुंदर सा पौधा है ये। इसका तना जो है ना वो खाली रहना चाहिए तो वो सुंदर दिखता है। और फिर आगे जो है ब्रांचेस निकलती जाएँगी। इसको थोड़ा सीधा भी करूँगी दोस्तों मैं अभी, क्योंकि ये टेढ़ा लग रहा है। तो इसको मैंने सीधा कर, करने की कोशिश करी है। एक ये लगा दिया है ये टाइल्स का टुकड़ा, तो थोड़ा सीधा तो हुआ है और बहुत ही खूबसूरत पौधा है दोस्तों। इसकी सूखी लकड़ियों को जो ऐसी है ना, इनको आप तोड़ दीजिए या काट दीजिए, पौधा आपका सुंदर दिखना चाहिए।
और फालतू जो पत्ते हैं और जहाँ से भी आपको लगे कि इसको कट करना चाहिए, क्योंकि जब आप इसको कट करेंगे ना तो इसकी डालियाँ स्ट्रांग बनेंगी और जब ये फूल खिलेगा तो ऊपर की तरफ़ जाएगा और ऐसे गोल घूम के छतरी जैसे बनेगा। अब जैसे ये वाला है ना, देखो लटका हुआ है वो पूरा, क्योंकि वो पहली बार खिला है दोस्तों, इसको कहीं से मैं लेके आई थी तो ये पहली बार हमारे घर में खिले हैं। तो अब दोस्तों मैं क्या करूँगी कि इसकी मिट्टी को आ, मिट्टी को इसके कोड़ते रहें। देखिए थोड़ा सा एक कड़ी हो गई है तो मिट्टी को कोड़ते रहें ताकि पानी जो है इसमें अच्छे से जाए और रुके भी नहीं। तो एक्चुअली ये जब से हमने इसको लगाया तब से इसके लिए कुछ किया ही नहीं। तो दोस्तों मैं आराम से पहले तो दोस्तों इसकी मिट्टी को हमने कोड़ लिया। हालाँकि ऐसी जगह पे रखा था कि इसको मैं बहुत दिन से कोड़ नहीं पाई थी। महीने में, दस दिन में, पंद्रह दिन में आप ऐसे पौधे में कोड़ा मारते रहिए तो अब मिट्टी अच्छी रहती है तो जो खाद पानी देंगे तो वो जड़ों में जाएगा। तो इस तरह से इसको हमने थोड़ा सीधा करने की भी कोशिश करी है। दोस्तों बहुत आसानी से उग जाता है। एक पतली सी जो कलम है ना, इससे भी आप उगा सकते हैं इसको। और ये बहुत खूबसूरत पौधा, बहुत हार्डी पौधा है। हर टाइम आपको ये फूल देगा एक आध महीने छोड़ के। अभी तो ऐसी ऐसी वैरायटी आई हैं कि जो हर टाइम में फूल देते हैं। तो दोस्तों इसको हमने कोड़ लिया है। अब हम ये देखिए, ये हमारा खाद है जो मिक्स है, इसमें हर चीज़ मिक्स है। पत्ते की खाद और आ, मतलब बकरी वाला और मतलब बहुत सारी चीज़ें इसमें मिली हुई हैं। थोड़ी सी रेत भी मिली हुई है, मतलब रिवर सैंड और भूसी देखिए राइस हस्क मिला हुआ है और वहाँ पत्ते की खाद, बहुत राख, बहुत सारी चीज़ें मिली हुई हैं। तो हम सबसे पहले डालेंगे। अब चूँकि मेरे पास यही है एन पी के ट्वेंटी ट्वेंटी, तो थोड़ा सा डालेंगे। ये देखिए बहुत ज़्यादा नहीं डालना है इसको, चारों तरफ घुमा कर डालेंगे, करीब एक चम्मच के बराबर। बहुत अच्छी खाद होती है ये। ये हमने इसमें डाल दिया। अब हम ये जो ये हम बनाकर जो लाए हैं ना, ये मिट्टी को, ये खाद मिक्स, तो इसको हम ऊपर से ऐसे करेंगे। अब चूँकि हमारी इसमें बाल्टी में बहुत जगह है, नहीं तो मैं इसको अंदर डालती, इसकी एक लेयर मिट्टी की निकालती, तो मुझे ज़रूरत नहीं है क्योंकि खाद बह जाती है तो ये नहीं बहेगा। इसमें दोस्तों बोन मिल डालते हैं, बोन मिल मैं नहीं डालती हूँ, तो मैं अंडे को चूरा करके उसको डाल दे रही हूँ। वही फ़ायदा आपके पौधों को मिलेगा जो बोन मिल से मिलेगा। तो देखिए इस पौधे की मेरी हो गई सेवा। अब ये मेरा पौधा चमकेगा, थोड़ा ऐसे इधर से दबा दूँ तो ये सीधा हो जाए। ये देखिए पूरे साल ये फूल देता है, बस एक आध महीने के लिए ही ये रुकता है, या जब आप कटिंग करते हैं इसकी तो आप इतने पौधे रखिए कि जैसे इसकी आपने कटिंग की, जब तक ये खिलेगा तब तक आपके दूसरे पौधे आपके गार्डन को खूबसूरत रखेंगे।
और इसमें अब डाल दीजिए पानी। देखिए कितना सुंदर लग रहा है ना, मतलब बोनजाई बनने की राह पे है ये मेरा पौधा, लेकिन मैंने बहुत ज़्यादा कट कर दिया। अब हमारा एक गमला और है जिसको हमने कटिंग करी थी, बहुत स्लो उसकी ग्रोथ हो रही है, तो दोस्तों उसमें भी थोड़ी सी करूँगी मैं से। तो दोस्तों दोस्तों काम इतना रहता है कि एक दिन में सारे पौधों की देखभाल नहीं हो सकती है। देखिए इसको एक्चुअली यहाँ से काटना चाहिए, तो ये थोड़ा सा हमने दूर से काट दिया था। दोस्तों कटर अच्छा नहीं है मेरा, गुस्सा आता है मेरे को, जबकि गुस्सा मुझे कम आता है, लेकिन ये देखिए। तो दोस्तों हल्का सा ऐसे टेढ़ा ये भी लग रहा है मुझे, तो पहले तो मैं इसको कोड़ूंगी ताकि इसकी मिट्टी जो है मुलायम हो जाए। दोस्तों इस इसमें जो है ना टूल्स जो है ऊपर वाली छत में रखे रहते हैं, इसमें टूल्स नहीं रखे हुए हैं, तो फिर मुझे दिक्कत होती है। और फिर ऊपर जाओ फिर नीचे आओ, तो ऊपर जाऊंगी तो ऊपर आपको दिखाऊंगी थोड़ा वीडियो, और फिर मैं काम करूंगी। बेटा बाहर से आ रहा है, कुछ काम से गया था तो, तो खाना पीना। देखिए मिट्टी कितनी अच्छी, ये देखिए ऐसे दिख रही है ना आपको, इसमें मोटी रेत दिख रही है, तो सॉफ्ट है मिट्टी, लेकिन थोड़ी खाद वाद तो देनी पड़ेगी ना। ये हमने कर लिया और इसको हम करेंगे पहले थोड़ा सीधा, कुछ भी डालकर इसके अंदर। अब ये पौधा हमारा सीधा हो गया। अब हम डालेंगे एनपीके। हमारे पास दोस्तों इस टाइम पे कोई खाद नहीं है, ज़्यादा खाद रखती नहीं हूँ मैं, तो कोई खाद नहीं है, बस थोड़ा सा डालेंगे इसमें पोटास। दोस्तों महीने में एक बार पोटास ज़रूर डालिए, पोटास को ये बहुत पसंद करता है। आप चार दाने डीएपी की भी डालिए, डीएपी से भी इसकी बहुत अच्छी ग्रोथ होती है। इसके जो आ, ये तने हैं मोटे होते हैं। और यूरिया भी डाल सकते हैं बहुत कम मात्रा में, उससे इसके ग्रोथ बढ़िया होगी, हरा भरा रहेगा। लेकिन इसको बहुत ज़्यादा हरा नहीं रखते हैं, तो इसलिए बहुत ही कम यूरिया उसी डीएपी के साथ मिक्स करके डालिए। मैं डालती हूँ थोड़ी सी यूरिया भी डालती हूँ, लेकिन प्रेजेंट टाइम में अभी कुछ नहीं है। तो आपने जो खाद डाली ना एनपीके, वो बहुत कीमती है <laughs> इसलिए ऐसे डालिए कि वो नीचे इसकी इसकी जड़ों को डायरेक्ट मिले। जड़ों से दूर डालना है, इसके जड़ के पास नहीं डालना है, लेकिन ऐसा डालिए कि मतलब वो पानी डालें तो बह ना जाए। तो अब इसको एक लेयर, आप चाहें तो इसकी एक लेयर मिट्टी निकाल भी सकते हैं, बट मैंने नहीं निकाला। मिट्टी वो भी अच्छी है और ये भी अच्छी है। तो इस तरह से हमारी दो पौधों की हो गई सेवा। अब इनमें डाल दीजिए पानी। अब मैं मेरे से उठेंगे नहीं दोस्तों, मैंने खींच तो लिया जैसे तैसे, लेकिन अब इनको इनको मैं नहीं वो कर सकती, तो इसलिए अभी ये यहीं रहेंगे। फिर आज आज या कल शायद रोहित आएगा, फिर उससे मैं इसको रखवाऊँगी। अब दोस्तों, ये मेरा ट्वेंटी वन ज्वेल्स जो है बहुत खूबसूरत खिल रहा, बहुत छोटा सा पौधा है देखिए, छः महीने का नहीं है। देखिए कितना सुंदर खिल रहा है और कलर कितना प्यारा है। तो दोस्तों, थोड़ी सी देखभाल इसकी भी कर दूँ, ताकि ये इसके अगर अच्छे से देखभाल करेंगे ना तो इसके फूल जो है ज़्यादा दिन तक टिके रहेंगे। और दोस्तों, बोगनबेलिया की एक वैरायटी ये है जो पूरे साल आपको फूल देती है, इवन ये ठंड में भी इसमें फूल भरे रहते हैं। तो दोस्तों, हम क्या करेंगे, इसको थोड़ा सा ऐसे मिट्टी को कर देते हैं इसके, और हम डालेंगे थोड़ा सा एनपीके जड़ों से थोड़ा सा दूर, बस इतना सा ही दोस्तों, बहुत कम डालना है, बहुत तेज़ होती है ये। अब हम ये राख भी इसमें डली हुई है। अब हम ये थोड़ी सी हमारी खाद मिट्टी बची है, इसको इसमें डाल देंगे। चूँकि गमला भरा हुआ है ये और मिट्टी जो है मैं बाहर नहीं निकाल सकती, एक हाथ से काम करती हूँ, फिर वो रोहित जब आएगा तो मैं उससे हेल्प लूँगी और उससे करवाऊँगी। कितने सुंदर खिले हुए हैं देखिए ये। तो दोस्तों, इस वैरायटी को आप ज़रूर लगाएं। ये थोड़ा सा नर्सरी में जल्दी मिलता नहीं है, बट आप मांगेंगे तो मिलना चाहिए, ऐसा नहीं है कि नहीं मिलेगा। तो ये मेरी चित्रा वैरायटी है दोस्तों। तो बहुत जल्दी इनकी मिट्टी जो है कड़ी होने लगती है, जबकि अभी आपने देखा था कुछ टाइम पहले मैंने इनमें खाद डाली थी, कंपोस्ट डाली थी। बस आधे चम्मच से भी कम आपको एनपीके डालना है। एनपीके ट्वेंटी ट्वेंटी है ये, और थोड़ी सी खाद बची है तो मैं डाल देती हूँ, मैं क्यों लेके जाऊँ, है कि नहीं। तो ये हो गया मेरा। दोस्तों, आपके हर पौधे को देखभाल चाहिए। ऐसा नहीं है कि मैंने इसमें किया है तो ये कुछ स्पेशल है। हाँ, ये खिल रहा है, खिलते हुए पौधे को ज़्यादा खाद पानी की ज़रूरत होती है, तो इसलिए मैंने उसमें दिया और आ, हमने उसको प्रून किया, वो वाले को लगभग हार्ड प्रूनिंग की, उसमें भी खाद पानी की बहुत ज़रूरत है, सख्त ज़रूरत है। दोस्तों, थोड़ा सा इसमें भी डालूंगी क्योंकि ये मेरा पहली बार खिल रहा है, इतना सुंदर है पीच कलर का, तो इसमें भी थोड़ी सी खाद की ज़रूरत है। इस तरह के जो पत्ते नीचे हों दोस्तों, उनको तोड़ते रहिए। पत्ते तोड़ने से ही इनमें फूल आते हैं, नहीं तो ये इन्हीं को ही पोसते रहेंगे। तो इस तरह से इसको तोड़ते रहिए। मतलब आपका जो ये वाला भाग है ना, इसको साफ रखिए। हर पौधे के साथ यही करिए आप, मतलब जो बोगनबेलिया है। अब ये देखिए, ये चित्रा वैरायटी है, देखिए।
दोस्तों, चित्रा वैरायटी में कई कलर होते हैं तो ये भी चित्रा है और इसको मैं आपको दिखा रही ये देखिए, हल्का सा ऑरेंज है ना, कितना खूबसूरत है दोस्तों। हल्का सा ऑरेंज ऑरेंज और पिंक ऐसा कुछ कुछ ये दिख रहा है और डार्क पिंक भी दिख रहा है। ओ ओ, हमने नोच लिया। चलो कोई नहीं, कितने सुंदर है ना, ये देखिए। तो इनको देखभाल की दोस्तों ज़रूरत होती है जब ये खिलते रहें और जब इनको आप प्रून करें। हाँ, जब ये बारिश के टाइम में जब ये लगभग डोरमेंसी तो नहीं कह सकते, लेकिन ये मतलब कि ग्रोथ लेते हैं, उस टाइम पे इनको जो है उतनी खाद की ज़रूरत नहीं होती। वैसे भी बारिश के पानी में बहुत ज़्यादा नेचुरल खाद होती है जो पौधों को बहुत अच्छा ग्रो करती है। बाकी टाइम में इनको आप महीने में पंद्रह दिन में खाद देते रहें। अब देखिए मेरा ये तीन पौधे मेरे एक जैसे हैं, जो मैंने दो इनको प्रून किया और खाद दिया। ये भी सेम उसी दिन हमने इसको उगाया था, तीनों को एक साथ उगाया था और एक ही पौधे से अलग कर करके उगाया था। तो देखिए ये ये जो जब ये यहाँ से कट होगा ना तो ये स्ट्रांग हो जाएँगे इनकी वो पहली बार तो खिला हमारे यहाँ, तो अब इनको अभी ये खिल रहा है इसलिए इसको मैं प्रून नहीं करूँगी। जैसे ये ख़त्म होगा, अब बस लास्ट ही चल रहा है, तो मैं इसको यहाँ से प्रून कर दूँगी। एक ये है जो बहुत ही छोटे गमले में लगा हुआ है दोस्तों, इसको ज़रूरत है देखभाल की, लेकिन अब मैं गमला नीचे से लाऊंगी, इसके बाद इसको मैं अब एक्चुअली ये रिपोर्ट का टाइम नहीं है, इसलिए मैं सोचती हूँ कि कहीं शौक में न जाए। एक आध को रिपोर्ट किया है जो अभी भी छाया में रखा हुआ है उधर। और इसके तो क्या कहने, इसको तो बहुत देखभाल की ज़रूरत है, मतलब इसको सेब देना पड़ेगा दोस्तों। देखिए ना ऊपर चला जा रहा है और मेरे मेरे बस का नहीं है उसको उतारना। और एक पौधा पालक का हुआ है, आप देखिए ऐसे लग रहा है कि एक ही पौधा में सब्जी बन जाएगी। और ऐसे पालक तो इधर भी है, ये देखिए भिंडी और पालक हो रहे हैं ये, लेकिन मैं तोड़ नहीं पा रही हूँ। सब्जियाँ बहुत हैं, कभी कुछ करेला तोड़ लिए, कभी कुछ तोड़ लिए। भिंडी भी फलना शुरू हो गई है। देखिए ऊपर की भिंडी की तो बंदरों ने थोड़ा नुकसान पहुंचाया है, पर कोई बात नहीं, वो सब सब ठीक हो जाएंगी। ये देखिए एक छोटा सा कर, मतलब कंटेनर में करेला कैसे जा रहा है। कल इसकी थोड़ी सी देखभाल करी करेले की, फलेगा ये। इसके नीचे के पत्ते तोड़ दिए और थोड़ा पानी वानी डाल दिया। पानी तो खैर पड़ता ही है। और ये शाम तक मरने लायक हो जाता है, फिर बेचारा सुबह खिलता है। रोज़ के इसका यही संघर्ष चलता है। तो चलिए दोस्तों चलते हैं ऊपर वाली छत में। तो दोस्तों हम आ गए ये छत पर ऊपर की।
ये एक पौधा हो गया है। फालतू पौधों को दोस्तों उखाड़ते रहिए, चाहे भले ज़रूरत के हों, क्योंकि जो आप पौधे जैसे इसमें अभी उगाए हैं ना तो अगर फालतू पौधे रहेंगे, फिर उनको होने नहीं देंगे। देखिए कल इसको मैंने साफ़ सफ़ाई करी, ये सारा कुछ उखाड़ उखाड़ कर फेंका। जिनकी ज़रूरत है उन्हीं को रखिए, फालतू को रखने से कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि ये आपके कंटेनर से देखिए अभी तक हमारे यहाँ दोस्तों ब्रोकली जो है चल रही है। आज मैं इसको ले लूँगी और इसका नीचे का भाग काट कर डाल दूँगी कंपोस्ट होने के लिए और इसको ले जाऊँगी। पत्ते खाएगी गाय और ब्रोकली खाएँगे हम, है कि नहीं? इसमें लगा है ये क्या जिमिकन सूरन। सुबह सुबह देखिए कितने अच्छे रहते हैं और शाम तक ये मुरझाना शुरू हो जाते हैं। दोस्तों ये एक्चुअली है लाल भाजी, टाइम से हम तोड़ नहीं पाए तो अब ये कोई काम की नहीं रही। ये देखिए इनको हमने निकाल लिया। अब इनको हम डाल देंगे कंपोस्ट होने के लिए। अब इसमें से देखिए हमारी ये वो है आ, फूल है इसका कमल का, तो इतना इसमें से काई निकला है, कल निकाली हूँ इसको। तो दोस्तों इस तरह से मैं काम करती हूँ <laughs> ऑफ कैमरा, क्योंकि ऑन कैमरा में तो हम सिर्फ आपको पौधे दिखाते हैं, काम करते कहाँ बनता है, है कि नहीं? दोस्तों इतना लौकी के पौधे हमने दिए सबको, बहुत सारे लोगों को दिया, लेकिन ये फिर भी एक पौधा, ये देखिए एक ही है ये ये खीरे से इसकी जड़ें जुड़ी हुई थी, तो मैंने कहा अगर मैं इसको उखाड़ी तो खीरा भी चला जाएगा। तो कितना सुंदर जा रहा है, देखिए कितने सुंदर खिल रहे हैं और छत पे। तो दोस्तों यही कुछ पौधे हैं जो गर्मी में चलेंगे। कुछ पौधे तो एकदम से मतलब ख़राब हो जाते हैं, नहीं चल पाते हैं। तो ये बेल बर्गी ये फिर भी चलते हैं दोस्तों, अगर इनको पानी मिले सही टाइम पर ना तो ये चलते हैं। इसको भी कल मैंने इस कंटेनर को अच्छे से साफ़ किया, इसमें कद्दू लगा हुआ है। तो धूप इतनी हो रही है ना कि धूप के मारे ना फ्रूटिंग थोड़ी कम हो गई है दोस्तों, और जो हुई है अब ये मैं इसको ना मैं सोच रही हूँ बनाऊंगी एक दिन इडली, तो सांभर के लिए इनको एक को ले लूँगी। यहाँ कोहड़वतिया को ना ही जो तर्जनी देख मर जाए। ये देखिए कितना कितनी सुंदर मेरी अपराजिता खिल रही है। और एक ब्लू वाली मैडम भी आज दो खिली हैं। चलो कोई नहीं, ब्लू तो बची है कि नहीं।
और लौकी कहाँ जा रही है? इसको फैलने को जगह नहीं मिल रही है। तो दोस्तों टाइम से हमने उगा दिया था तो लौकी वौकी अब सब इसमें फैलना शुरू हो गई। तो मैं सोच रही हूँ कि यही ग्रीन नेट बन जाएगा मेरे ये जो ये नीचे पौधे हैं ना, इनके लिए यही ग्रीन नेट के काम करेंगे। हाँ लेकिन इनको धूप झेलनी पड़ेगी। तो अडेनियम को भी बहुत तेज़ धूप लगेगी ना दोस्तों तो ये थोड़ा सा वो करेंगे मतलब छाया करेंगे ये जो ये हैं जो ऊपर जा रहे हैं लौकी वौकी बेल वर्गी। और ये इतनी निडर हो गई है दोस्तों कि इसको ज़रा सा मेरे से डर नहीं लगता है। तो इसमें एक आपको क्या समझ में आया कि हित अनहित पशु पक्षी जाने, यानी इसको पता है कि मैं इसको तकलीफ़ नहीं पहुंचाऊँगी। देखिए कितने खूबसूरत कलर। तो दोस्तों सुबह उठी साढ़े चार बजे उठी, थोड़ा सा वॉक किया, थोड़ा घूमा और इसके बाद फिर घर आई। घर आई तो फिर मैंने अपनी गौ माता लोगों की सेवा करी, उनको खिलाया पिलाया। हाँ ये बात तो बताना भूल गई, कल मैं उनको नहलाई हूँ, तीनों को एक लाइन से मैंने रगड़ के नहा, नहलाया है। दोस्तों, उनका साबुन मेरे पास नहीं है, पता नहीं गाय लोगों का कौन सा साबुन होता है तो मैंने डिटॉल से नहलाया है तीनों को। तीनों इतने सुंदर लग रहे हैं, चमक रहे थे, वाइट वाइट है, अब उसका बच्चा तो नहीं है वाइट, लेकिन माँ बेटी दोनों वाइट हैं, गौरी और लक्ष्मी तो दोनों चमक रहे थे। तो जैसे ही घर में आए तो मैंने कहा, वाह, आज तो तुम लोग बड़े सुंदर दिख रहे हो। तो दोस्तों, काम बहुत ज़्यादा रहता है, जो गार्डनिंग करते हैं ना, उनको काम अगर वो करना चाहें ना तो बहुत काम रहता है, रोज ही काम रहता है, ना करना चाहें तो कोई बात नहीं। तो आप लोग भी गार्डनिंग शुरू करिए, खासकर ऑर्गेनिक वेजिटेबल, साथ में कुछ फूल भी लगाइए, क्योंकि अगर आप ऑर्गेनिक वेजिटेबल लगा रहे हैं तो अगर आप फूल नहीं लगाएँगे तो आपके गार्डन में पॉलिनेटर नहीं आएँगे और आपका आपका जो बेल वर्गीय जो सब्जियाँ हैं अगर पॉलिनेट नहीं होंगी तो फिर वो जो पौधे जो फल लगेंगे वो फल मैच्योर नहीं होंगे, मैच्योर होने से पहले मर जाएँगे। तो इसलिए इस तरह से थोड़े मोड़े फूल लगाना। अब, अब फूल आप सीड्स, अब देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ कि इसमें कितने सीड्स हैं। जैसे आप ये लेके आए कहीं से भी, अब ये देखिए पूरे सीड्स हैं इसके। ये मैं तो सोच रही हूँ कि अगली बार जब मेरा कुछ ये लगेगा ना सब्जी भाजी, पूरे में यही दिखेगा, क्योंकि आ, हमारे यहाँ जो भी गार्बेज निकलता है तो हम इस बर्तन में कंपोस्ट करते हैं, कंपोस्ट बनाते हैं, खुद ही बनाते हैं, क्योंकि मार्केट से हम कुछ लेते नहीं हैं मार्केट, क्योंकि हमारा गार्डन बड़ा है तो किलो दो किलो में होगा नहीं। देखिए टमाटर कैसे फले हुए हैं और करेले की फूल की खुशबू है या नहीं, इसमें तो सदाबहार में तो खुशबू नहीं रहती है। पता नहीं खुशबू बहुत अच्छी आ रही है, किसी फूल की ही होगी, क्योंकि यहाँ फूल भी खिले हैं। तो दोस्तों, टमाटर हमने कल ढेर सारा तोड़ लिया, अभी भी बहुत सारे टमाटर हैं। टमाटर का रेट तो बताना दोस्तों, क्या रेट चल रहा है मार्केट में, क्योंकि हमें कतई नहीं पता, सच्ची नहीं पता हमें सब मार्केट में क्या करेला, क्या टमाटर, क्या रेट क्या है मुझे नहीं पता। इतने टमाटर पके हुए हैं दोस्तों, तो तोड़ के भी मैं सोचती हूँ ले जाके मैं क्या करूँगी, तो इसीलिए आराम से मैं तोड़ती हूँ, पकते रहो। तो ये इसको तो दोस्तों खा लिया <laughs> आ, हमारी सेम को खा लिया बंदरों ने, कोई बात नहीं, फिर हो जाएगा। तो अभी हमारा ये वाह कितना खूबसूरत, my God. तो ये जिधर जिधर सूर्य भगवान जाएँगे उधर उधर ये घूमता रहेगा। ये अभी पहला फूल है जो खिला है, बस खिलने के उसमें है, लेकिन अभी खिले नहीं है पूरे के पूरे। लगाया हुआ है हमने कई पेड़, अब इस साल तो हमारे पास ढेर सारे सीड हो जाएँगे इसके, और मैं खूब सारा लगाऊँगी। आ, ये यूज में भी आता है दोस्तों। और बाकी जैसे वो वाला है ना, ये जो दिखता है ऐसे ही सनफ्लावर जैसे, वो सनफ्लावर एक्चुअली नहीं है, वो बस सुंदर तो दिखता है। एक बड़ी प्यारी सी चिड़िया आई है दोस्तों। तो दोस्तों एक बात कहनी थी आप लोगों से, बहुत तेज़ गर्मी पड़ रही है, अपने दरवाजे में सब कोई पानी का वो ज़रूर बर्तन रखना, बड़े-बड़े बर्तन आते हैं सीमेंट के, या जो भी आपके क्षेत्र में आपकी जगह पर जो भी अवेलेबल हो तो ज़रूर रखना, क्योंकि गौ माता लोग, चिड़िया पंछी, ये सारे लोग प्यासे रहते हैं। कई बार तो मतलब तड़पते रहते हैं, इतनी ज़ोर से भागते भागते आते हैं मेरे दरवाजे में और पानी पीते हैं। तो दोस्तों अपने दरवाजे में पानी ज़रूर रखना ताकि आ, मतलब ये प्यासे ना रहें। दोस्तों घरों से निकाल दिया है लोगों ने गायों को, तो कम तो इतना ख्याल तो कर सकते हैं कि अगर आपके दरवाजे में गौ माता, चिड़िया, पंछी, कुत्ता, बिल्ली कोई भी आता है तो उसको पानी मिले, और कुछ भी घर में हो आपके तो थोड़ा सा उनको खिला दीजिए, बस आपको भी खुशी होगी और वो जो दर दर भटक रही हैं हमारी गौ माता या कुत्ता बिल्ली जो भी, उनको भी भोजन मिल जाएगा। तो दोस्तों इस धरती पे सबका अधिकार है, आपको भोजन मिल रहा है क्योंकि आपके हाथ पैर हैं, आप भोजन कलेक्ट कर सकते हैं, आप मनुष्य श्रेष्ठ हैं, आप मतलब प्राणी श्रेष्ठ हैं, क्योंकि आप, आप मनुष्य का जीवन जी रहे हैं, आप पैदा कर सकते हैं, आप कमा सकते हैं, लेकिन ये नहीं कर सकते ना। जिसके खेत में जाएँगे, गांव में देखा है हमने, चार डंडा वही जड़ देता है इनको। यहाँ भी आती हैं, यहाँ भी लोग, कल मेरी जो गौरी है उसके ऊपर किसी ने बहुत ज़ोर से पानी मारा था, पूरा भीगी हुई थी। फिर मैंने कहा चलो तुम भीगे हो तो अब नहा ही लो, अच्छा लगेगा। फिर मैंने उनको रगड़ के नहला दिया। तो दोस्तों अपने दरवाजे में पानी ज़रूर रखें, अगर कुछ खाने को हो तो खान। मैंने देखा है आजकल के बच्चे जो है, बहुत अच्छा लगा मुझे, अभी मैंने एक वीडियो देखा है, हमारे परिचित हैं, बच्चे छोटे छोटे जो है अपना जन्मदिन गौ माता के साथ मना रहे हैं, उनको सब्जियां खिला रहे हैं, उनको खाना खिला रहे हैं, उनको लड्डू खिला रहे हैं। तो ये जो बदलाव हमारे यहाँ आ रहा है ये बहुत अच्छा है, स्वागत योग्य है और हम अपने बच्चों को भी ये चीज़ें सिखा सकते हैं। बहुत अच्छा लगा हमें। या तो वृद्धाश्रम जाइए, उन बच्चों उनसे प्यार करिए, उनका उन उनसे बातें करिए और गौ माता को भी ख्याल रखिए। तो इस तरह से दोस्तों हम एक बैलेंस बना के समाज में चलेंगे तो सबको प्यार मिलेगा और सबका ख्याल भी रखा जाएगा। तो इस तरह से दोस्तों ख्याल रखें गौ माता का और बुजुर्गों का भी। अब मिलते हैं कल और करेंगे ढेर सारी बातें। आप भी ऑर्गेनिक सब्जियां उगाएं और स्वस्थ रहें, मस्त रहें, डॉक्टर से दूर रहें और दवाइयों से भी। तो दोस्तों हमारी वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत आभार। Thank you so much. मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोग भी कोशिश करेंगे और आप लोग भी इसी तरह से, जिस तरह से मैं अपने छत पर ढेर सारी सब्जियां उगा रही हूँ, आप भी उगाएंगे। तो फिर से एक बार हृदय से आभार हमारी वीडियो को देखने के लिए। अगर अगर आपको हमारा कंटेंट अच्छा लग रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का बटन दबा दें ताकि हमारी अच्छी अच्छी वीडियो आप तक पहुंचती रहे और आप तक अच्छी अच्छी जानकारी पहुंचती रहे। जय हिंद, वंदे मातरम, जय छत्तीसगढ़।